Aam Admi Party की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। ED की कार्रवाई से आप में खलबली मच गई है। पार्टी के मुखिया Arvind Kejriwal अपने नेताओं को कट्टर ईमानदार बता रहे हैं, लेकिन कोर्ट को Kejriwal की बातों पर यकीन नहीं है। तभी तो आपके नेताओं को कोर्ट से जमानत नहीं मिल रही है और पहली बार आपके दो बड़े नेताओं की दिवाली जेल में ही मनी है। Aam Admi Party को राजनीति में आए 10 साल ही हुए हैं, लेकिन पार्टी पूरी तरह से एक्सपोज हो गई है। पार्टी के नेताओं की मुसीबत कम होने का नाम नहीं ले रही है। ED की कार्रवाई से आप तिलमिला गई है। सत्येंद्र जैन, Manish Sisodia और Sanjay Singh के बाद अब आपके दूसरे नेता भी ED के रडार पर है और अब Kejriwal की गिरफ्तारी को लेकर भी आपको डर सताने लगा है। वहीं ED द्वारा गिरफ्तार किए गए आप नेताओं को सुप्रीम कोर्ट से भी जमानत नहीं मिल रही है, लेकिन फिर भी Kejriwal को लग रहा है कि उनके नेता ईमानदार हैं। दिवाली के अवसर पर Manish Sisodia और Sanjay Singh के घर जाकर उनके परिवार से मिलने के बाद Kejriwal ने ट्वीट कर लिखा कि वक्त चाहे कितना भी कठिन क्यों न हो, हम सब परिवार एकजुट हैं, एक साथ हैं, हम सब सत्य की लड़ाई लड़ रहे हैं और अंत में जीत सत्य की होगी। वहीं इस खबर में आगे आपको बताएंगे कि कैसे आपके एक और नेता के खिलाफ ED ने शिकंजा कस दिया है। तो बने रहिए हमारे साथ खबर में अंत तक और देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट। राजनीति में आने के 10 साल बाद ही Aam Admi Party एक्सपोज हो गई है। Kejriwal BJP से पंगा लेने चले थे, लेकिन BJP ने Kejriwal को ऐसा झटका दिया है जो Kejriwal ने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा कि ऐसा हो जाएगा। भ्रष्टाचार के आरोपों में फंसे आपके कई नेता जेल जा चुके हैं और पार्टी के जो नेता बाहर हैं वो पार्टी से इस्तीफा देकर भाग रहे हैं। मतलब Kejriwal की मुसीबत लगातार बढ़ रही है। कभी नेता कोर्ट में पेश हो रहे हैं तो कभी पार्टी छोड़कर भाग रहे हैं। वहीं अब तो ED को एक्शन में देख आपके नेताओं को भी लगने लगा है कि Kejriwal भी सलाखों के पीछे जा सकते हैं। Kejriwal की नीति और नीयत जो बदली, उसके बाद हर नया नेता उनसे हाय तौबा कर रहा है। कुछ नेताओं को वो बहला फुसला कर तो अपनी पार्टी में ले जा रहे हैं, लेकिन जैसे ही पार्टी के भीतर की सच्चाई उन्हें पता चलती है, वो नेता पार्टी छोड़कर घर वापसी कर लेते हैं। दिल्ली के अलावा दूसरे राज्यों में भी आपके नेता पार्टी छोड़कर भाग रहे हैं। Kejriwal कहते थे कि ईमानदार आदमी हमारे साथ जुड़ सकता है, लेकिन जैसे ही कोई दूसरे दल के नेता आपसे जुड़ता है, फिर तुरंत ही पार्टी छोड़कर क्यों चला जाता है, ये अपने आप में सोचने वाली बात है। दरअसल Aam Admi Party के नेताओं के खिलाफ हो रही ED की कार्रवाई के बीच पार्टी के नेता भी Kejriwal को झटका देकर दूसरे दलों में शामिल हो रहे हैं। इस बार आपके एक नेता ने BJP का दामन थाम लिया है। मध्य प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव को बस कुछ ही दिन बचे हैं। इस बीच एक और बड़ी खबर सामने आई है। पूर्व आप नेता अखंड प्रताप सिंह फिर से BJP में शामिल हो गए हैं और चुनाव से पहले ये Aam Admi Party को बहुत बड़ा झटका लगा है। अखंड प्रताप सिंह पार्टी प्रमुख जेपी नड्डा, केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया और BJP के नेताओं की उपस्थिति में BJP में शामिल हुए हैं, जो कि Kejriwal के लिए बहुत बड़ी बुरी खबर है। इसी साल जून के महीने में BJP छोड़कर अखंड प्रताप सिंह ने आप ज्वाइन की थी।
वहीं उनका स्वागत करते हुए पार्टी के राज्यसभा सांसद Sanjay Singh ने कहा था कि आप में शामिल होकर अखंड प्रताप सिंह ने मध्य प्रदेश में हमारी उपस्थिति को मजबूत किया है, जिससे पार्टी अधिक गति और ताकत के साथ आगे बढ़ेगी। दिल्ली और पंजाब में जनसंपर्क नीतियों के प्रति आपकी अटूट प्रतिबद्धता के परिणाम स्वरूप इसका राष्ट्रव्यापी विस्तार हुआ है, जो ईमानदार व्यक्तियों को आकर्षित करता है, जो हमारे उद्देश्य में विश्वास करते हैं। हालांकि आपके अरमानों पर विराम लगाते हुए तीन बार के विधायक और पूर्व मंत्री अखंड सिंह ने फिर से BJP का दामन थाम लिया है। ऐसे में आने वाले चुनाव में BJP को काफी ज्यादा मजबूती मिलेगी। Kejriwal को लग रहा था कि बस बतौलेबाजी करके जीत जाएंगे, लेकिन राजनीति में बातें बनाने के साथ ही काम भी करना होता है। एक एक कर Aam Admi Party के नेता भ्रष्टाचार के आरोप में नपने लगे हैं। आप जो राजनीतिक भ्रष्टाचार को खत्म करने की बात करती थी, वो जमीन से लेकर शराब तक के घोटालों में फंसती नजर आ रही है। ED से लेकर सीबीआई और दूसरी जांच एजेंसी आप नेताओं पर शिकंजा कस रही है। Kejriwal जो ईमानदारी की बात करते थे, अब उनके लिए जवाब देना मुश्किल हो गया है। Kejriwal अपने नेताओं को बचाएं या खुद अपने आप को, ये बड़ा सवाल है। शराब घोटाले से लेकर शीश महल मामले में Kejriwal खुद भी जांच के घेरे में है। अब एक बार फिर ED ने ऐसी कार्रवाई की है कि आपकी मुश्किलें बढ़ गई है। इस बार ED के हाथ बड़ी मछली लगी है। आपकी भ्रष्टाचारी नीति ऐसी खराब हुई कि धार्मिक जमीनों से भी लाभ कमाने के आरोप उस पर लग रहे हैं और आपके एक और नेता जल्द ही जेल के पीछे पहुंच सकते हैं। Aam Admi Party के नेता Sanjay Singh, Manish Sisodia और सत्येंद्र जैन के साथ ही आपके एक और नेता जेल की सलाखों के पीछे पहुंचने वाले हैं। आपकी सरकार की जैसे जैसे घोटाले सामने आ रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि जनता की परेशानी दूर करने नहीं, जनता के पैसों से अपनी मौज उड़ाने आए थे। दरअसल ED ने एक और कार्रवाई कर आपको बड़ा झटका दिया है। ED साफ तौर पर कह रही है कि वफ्त की जमीनों का बेजा इस्तेमाल हुआ है। ED ने दिल्ली वक्फ बोर्ड में कर्मचारियों की भर्ती में कथित अनियमितताओं को लेकर Aam Admi Party के विधायक Amanatullah Khan के खिलाफ दर्ज मनी लॉन्ड्रिंग मामले में कार्रवाई तेज कर दी है। खबर के मुताबिक ED ने इस मामले की जांच के सिलसिले में तीन लोगों को गिरफ्तार किया है। वहीं अदालत ने आरोपियों को पूछताछ के लिए चौदह दिनों तक ED की हिरासत में भेजने की अर्जी को अस्वीकार कर दिया है। ED ने पिछले महीने Amanatullah Khan के विभिन्न परिसरों पर छापे मारे थे। सूत्रों ने बताया कि धन शोधन निवारण अधिनियम के प्रावधानों के तहत तीन लोगों को हिरासत में लिया गया है। ED ने आरोप लगाया था कि Amanatullah Khan ने दिल्ली वक्फ बोर्ड में कर्मचारियों की अवैध भर्ती के जरिए बड़ी मात्रा में धन अर्जित करके उसका इस्तेमाल अपने सहयोगियों के नाम पर अचल संपत्ति खरीदने में किया। केंद्रीय जांच एजेंसी ने दावा किया कि ये छापेमारी दिल्ली वक्फ बोर्ड में कर्मचारियों की अवैध भर्ती से संबंधित मामले में की गई थी। ED ने कहा कि इन गिरफ्तारियों का संबंध 2018 से 2022 के दौरान Amanatullah Khan के वक्फ बोर्ड का अध्यक्ष रहने के दौरान बोर्ड की संपत्ति को गलत तरीके से पट्टे पर देकर अवैध व्यक्तिगत लाभ कमाने के मामले से भी है।
सीबीआई की प्राथमिकी और दिल्ली पुलिस की तीन शिकायतें Amanatullah Khan के खिलाफ ED की कार्रवाई का आधार बनी। ED ने कहा कि Amanatullah Khan ने उक्त आपराधिक गतिविधियों से बड़ी रकम नकदी में अर्जित की। इस नगद राशि को अपने सहयोगियों के नाम पर दिल्ली में विभिन्न अचल संपत्तियों की खरीद में निवेश किया गया था। वहीं छापे के दौरान डिजिटल साक्ष्य के रूप में कई सबूत जब्त किए गए हैं, जो मनी लॉन्ड्रिंग के अपराध में Amanatullah Khan की भूमिका का संकेत देते हैं। तो देखा आपने कैसे एक एक कर आपके नेता फंसते जा रहे हैं। लेकिन Kejriwal ये आरोप लगा रहे हैं कि Aam Admi Party को नष्ट करने के लिए एक अभियान चलाया जा रहा है। आप नेताओं के खिलाफ झूठे मामले दर्ज किए जा रहे हैं, लेकिन सवाल है कि कोर्ट से आप नेताओं को जमानत क्यों नहीं मिल रही है। Aam Admi Party अब चौतरफा घिर गई है। ED की कार्रवाई के बीच पार्टी दिल्ली की प्रदूषण को लेकर सवालों के घेरे में है। दिल्ली में वायु प्रदूषण के बढ़ने की वजह से दिल्ली की जनता जहरीली हवा में सांस लेने को मजबूर है, लेकिन दिल्ली की आप सरकार लगातार BJP पर आरोप लगा रही है और इसका सारा ठीकरा केंद्र की Modi सरकार पर फोड़ रही है। दिल्ली की जनता को जहरीली हवा में सांस लेने को छोड़ आपके बड़े बड़े नेता राजनीतिक पर्यटन में बिजी है। Kejriwal खुद ही दिल्ली की जनता को लेकर बेफिक्र हो गए हैं, जैसे मानो कि Kejriwal ने अपना सारा वादा पूरा करते हुए दिल्ली को सभी तरह की परेशानी से दूर कर दिया हो। लेकिन परेशानी यह है कि कुछ भी नहीं हुआ है, जिसकी वजह से खुद इंडी गठबंधन के लोग Kejriwal का विरोध करने लगे हैं। अब Congress भी Kejriwal के खिलाफ हो गई है। दरअसल विपक्षी इंडी गठबंधन के दो दल Congress और Aam Admi Party में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। दिल्ली में Congress के नेता Kejriwal की पार्टी को एक्सपोज करने में लगे हुए हैं। ऐसे में विपक्षी एकता को लेकर कई सवाल खड़े हो रहे हैं। दिल्ली में वायु प्रदूषण के मामले में Congress के नेताओं ने अरविंदर सिंह लवली के नेतृत्व में प्रदर्शन किया। प्रदर्शन के दौरान दिल्ली Congress अध्यक्ष अरविंदर सिंह लवली ने केंद्र की सत्तारूढ़ BJP और दिल्ली की Aam Admi Party सरकार को प्रदूषण के लिए जिम्मेदार ठहराया। अरविंदर सिंह लवली ने कहा कि BJP का ध्यान दूसरे राज्यों के चुनाव पर है, जबकि Aam Admi Party को इस बात की चिंता है कि वो सरकार बाहर से चलाए या जेल से चलाएं। BJP और आप पर तंज कसते हुए अरविंदर सिंह लवली ने कहा कि दिल्ली को कैसे दमघोटू माहौल से बाहर निकालें, इस पर काम करने की जगह ये देश का और दिल्ली का दुर्भाग्य है कि केंद्रीय कैबिनेट इस बात में व्यस्त है कि राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में कैसे जनता को रिझाया जाए और दिल्ली की कैबिनेट इसमें व्यस्त है कि सरकार बाहर से चलाएं या जेल से चलाएं, जनमत संग्रह कराना है या नहीं कराना है। ऐसे समय में जब कैबिनेट का काम दिल्ली के लोगों को राहत देना है, दोनों ही कैबिनेट अपने अपने कामों में व्यस्त हैं। Congress द्वारा किए गए प्रदर्शन में पार्टी कार्यकर्ता मौजूद रहे। अरविंदर सिंह लवली के अलावा कृष्णा तीरथ भी प्रदर्शन करती दिखी। मुंह में मास्क लगाए और हाथ में बैनर लिए Congress कार्यकर्ता नारेबाजी कर रहे थे। Congress का आरोप है कि प्रदूषण से दिल्ली की जनता त्रस्त है, जबकि केंद्र और दिल्ली सरकार मस्त है।
बता दें कि Congress की ओर से अरविंदर सिंह लवली लगातार वायु प्रदूषण का मुद्दा उठा रहे हैं। उन्होंने पिछले दिनों कहा था कि दिल्ली और केंद्र की सरकार हाथ पर हाथ रखकर बैठी है। उन्होंने BJP और Aam Admi Party से राजनीति छोड़कर समस्या का हल निकालने की भी अपील की थी। तो देखा आपने कैसे Congress ने Kejriwal के खिलाफ भी मोर्चा खोल दिया है। Congress और Aam Admi Party दोनों विपक्षी इंडी गठबंधन में शामिल है, लेकिन दोनों पार्टियों के बीच तकरार जारी है। Congress के नेता लगातार दिल्ली में Kejriwal की सरकार के खिलाफ मोर्चा खोले हुए हैं। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।